एक नौकर अपने मालिक से कहता है कि बहान की शादी है इसलिए वाह गाव जा रहा है। टैब मालिक बोलता है कि शादी में कुछ भी जरूरत हो तो मुझे फोन कर देना। जब वह जाने लगता है टू उसकी टक्कर मालिक के भाई से हो जाती है और उसका बैक जमीम पे गिर जाता है जिसके अंदर से सोने का कंगन बहार आ जाता है। जिसे मालिक हाथ मी लेकर नौकर से पूछता है कि ये कंगन टू तेरे मैलकन का है तुम्हारे पास कैसे आया। तभी उसका छोटा भाई नौकर को थपपड मार देता है और असपर चोरी का एलजम लगटा है और पुलिस के हवाले करने की बातकने भाई से करता है। नौकर अपने मालिक से रिक्वेस्ट करता है कि उसने चोरी नहीं की है और कहता है कि यूज नहीं पता ये कंगन बैग मी कैसे आये। तभी मैलकन आ जाती है। मालिक मैलकन से कंगन के बारे मी पूछता है। इसी बीच मालिक का भाय नौकर का कलर पकड़ लेता है और पुलिस के हवाले करने की बात करता है। टैब मैलकन बताटी है कि नौकर ने चोरी नहीं की है जबकि उसने ही उसको ये कंगन कपडे के साथ गिफ्ट के टॉर पे दिया है। नौकर को इस बात की जानकारी नहीं है। फर मैलकन कहती है कि नौकर एक ओनस्ट परसन है और कभी उसने कुछ भी नहीं मानगा है। मैंने इसके बहान की शादी के लिए ही ये कंगन बनवाए थे। पूरी जनकरी होने पे मालिक को पच्टावा होता है और मैलकन अपने दैवर को फटकार लगाती है और नौकर से माफी मंगन के लिए कहती है। कानी अच्छी लगी हो टू चैनल को लाइक और सब्स्प्राइब करे प्लीज।